जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Alka india ltd कंपनी के बारे में बात करेंगे। पिछले कुछ दिनों से इस स्टॉक में लगातार गिरावट हो रही है। ऐसे में वो लोग जो काफ़ी अप लेवल पर इस कंपनी के शेयर को बाई किए हैं वो डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं कि कहीं उनका पैसा डूब तो नहीं जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी का कंप्लीट analysis करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फ्यूचर ग्रोथ क्या है कंपनी का, फ्यूचर में कितना सस्टेनेबल है, जो निवेशक इसमें पैसा लगाए हैं उनके पैसों का क्या होगा, कहीं डूब तो नहीं जाएगा, नए लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटी, हर एक चीज़ का जवाब आपको एकदम आसान भाषा में मिलेगा। बस आप लास्ट तक बने रहिए। लेकिन एक चीज़ मैं अभी स्पष्ट कर दूं कि अगर आप इस कंपनी के शेयर को लेकर ये सोच रहे हैं कि मैं फंस गया हूं या, या मेरा पैसा बर्बाद हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। इस कंपनी में पोटेंशियल है, फ्यूचर ग्रोथ है, तो डरने घबराने की बात नहीं यदि आप लॉन्ग टर्म के नज़रिए से सोचते हैं तो। तो उम्मीद करता हूँ बहुत सारे लोगों को जवाब यहीं पर मिल गया होगा। अब चलिए देखते हैं कि रियल में इस कंपनी में चल क्या रहा है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कंपनी का नाम है Alka India limited. Alka India company करती क्या है यह समझिए। कंपनी टेक्सटाइल सेक्टर से बिलोंग करती है और यह टेक्सटाइल प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग और सेल्स का काम करती है। काम समझ गए। आइए फंडामेंटल देखते हैं। इस कंपनी का मार्केट कैप एक सौ बासठ करोड़ रुपए। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी पेनी स्टॉक है, लेकिन पेनी स्टॉक में भी ऊपर की कंपनी है क्योंकि मार्केट कैप सौ करोड़ से ज़्यादा है। यहाँ देखेंगे share price है तीन रुपया पच्चीस पैसा और अभी है डाउन ट्रेंड में, अर्थात शेयर का प्राइस नीचे आ रहा है, हम सभी जानते हैं। हाई लगा चुका है पाँच रुपये नवासी पैसा का, अर्थात इस कंपनी का share price अधिकतम यहाँ तक आया है। देखिए पिछले साल नवंबर में इस कंपनी का share price एक रुपये के आसपास हुआ करता था, वहां से उठना शुरू हुआ और लगातार पाँच रुपये नवासी पैसा पर आ गया। जब इस कंपनी का आप ग्राफ देखेंगे तो एकदम स्ट्रेट, एकदम सीधा, और जब इस तरह के ग्राफ बनते हैं कंपनी में तो काफ़ी खतरनाक होते हैं और बहुत सारे लोग इस अप ट्रेंड ग्राफ को देखकर शेयर को बाय किए हैं, वही अभी रोना रो रहे हैं इसमें। अब समझिए जब एक रुपये से पाँच रुपये नवासी पैसा तक इस कंपनी का share price आया, उसके बाद से मतलब ऑपरेटर्स तो हावी थे, बिकवाली खूब हुई, प्रॉफिट बुकिंग हुई, शेयर का प्राइस डाउन आने लगा, जो अभी तक डाउन आ रहा है। इसमें चार पाँच परसेंट की डेली गिरावट प्रतिदिन हो रही है। अब सवाल है कि जब डेली गिरावट हो रही है तो कहाँ जाके गिरावट ठहरेगा, कहीं तो इसका ठहरा होगा। तो इसका सपोर्ट लेवल है तीन रुपया दस पैसा। उम्मीद है कि तीन रुपये दस पैसा तक आने के बाद आ, इसका share price उठने लगेगा, क्योंकि आर एस आई भी आप देखेंगे, इसके बारे में आगे बात करेंगे तो तीस के आसपास आ गया है, तो ज़्यादा नीचे नहीं आएगा। लेकिन मान लेते हैं मार्केट का सेगमेंट ठीक नहीं चल रहा, तो मानते हैं कि अगर share price बहुत ज़्यादा डाउन आता है तो फिर से अपना वही एक रुपये के आसपास तक आ सकता है, लेकिन इसकी संभावना बहुत कम है। क्यों कम है मैं बताता हूँ। आप समझिए रिटर्न की देख, अगर रिटर्न मैं आपको बताऊँ तो एक माह में माइनस तैंतीस परसेंट का रिटर्न दिया है, ये तो सभी जानते हैं, लेकिन एक साल में तीन सौ तैंतीस परसेंट का रिटर्न अभी भी बरकरार है। अर्थात एक साल में जब तीन सौ तैंतीस परसेंट के रिटर्न की हम बात करते हैं, इसका मतलब कंपनी में पोटेंशियल है। अभी भी इतना गिरावट होने के बावजूद भी हम कह सकते हैं कि आगे यह मतलब अच्छा खासा मुनाफा दे सकता है। अभी समझिए कि कल चौदह फरवरी है, सोमवार है, और इस दिन कंपनी के क्वार्टर थ्री के नतीजे आने वाले हैं। अगर ये नतीजे अच्छे आते हैं तो एक बार ऑपरेटर्स फिर गेम खेलेंगे, पक्का है। तो जो लोग इस कंपनी के share price को तीन रुपये या उससे ऊपर बाय किए होंगे उनके लिए थोड़ा बहुत मुनाफा हो जाएगा। मुनाफा भले ना हो लेकिन नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ऑपरेटर्स इसके share price को लेकर ऊपर जाएंगे, वहाँ पर आप अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाइएगा। और नए लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटी, उसके बारे में आगे बात होगी। फिलहाल ये समझिए कि जो पिछली बार कंपनी के क्वार्टर के नतीजे आए थे क्वार्टर टू का, तो उसमें कंपनी का सेल्स कुछ नहीं हुआ था, जीरो जीरो था।
और पिछले छः सात क्वार्टर से कंपनी का सेल्स कुछ नहीं हो रहा है, अर्थात कंपनी जो प्रोडक्ट बना रही है वो बेचा नहीं पा रहा है या कंपनी खुद नहीं बेच रही है, जो भी हो, लेकिन सेल्स नहीं हो रहा। तो जाहिर सी बात है जब सेल्स नहीं होगा तो कंपनी के पास पैसा आएंगे नहीं। और अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसको पी ए टी कहते हैं, तो यह देखेंगे क्वार्टर वन में माइनस चौंतीस लाख था, अर्थात प्रॉफिट नहीं हुआ था, चौंतीस लाख का लॉस हुआ था कंपनी को, जो क्वार्टर टू में कंपनी कम करके सिर्फ तीन हज़ार के आसपास तक रह गया। मतलब अब लॉस चौंतीस लाख से कम होकर तीन हज़ार तक हो गया है। और उम्मीद है कि जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट इस बार आएगा उसमें जो तीन हज़ार का जो लॉस है वो रिकवर हो चुका रहेगा और प्रॉफिट होगा कुछ कंपनी को। अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो यह भी देखेंगे क्वार्टर वन में माइनस में था, जो कि क्वार्टर टू में पॉजिटिव में आ गया, माइनस हट गया है। तो अब जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आएगा तो उम्मीद है कि अर्निंग पर शेयर भी कुछ बढ़ जाए। ये तो बात हो गई क्वार्टर्स रिजल्ट की। अब देखते हैं कि कंपनी में और क्या क्या चीज़ है जिससे कंपनी आगे ग्रोथ कर सकती है। तो यहाँ समझेंगे आप, कंपनी के पास जो रिजर्व है माइनस में माइनस छियालीस करोड़। हालांकि माइनस छियालीस करोड़ कुछ ज़्यादा नहीं है, क्योंकि जब आप कंपनी का मार्केट कैप देखते हैं तो एक सौ बासठ करोड़ के लिहाज से इसका जो रिजर्व माइनस में वो कुछ ज़्यादा नहीं है। अच्छी बात है कि कंपनी के पास कर्जा कुछ नहीं है, अर्थात कंपनी डेप्ट फ्री है। असेट्स की बात करें, जो कंपनी के खुद की संपत्ति होती है वो चौबीस करोड़ पचपन लाख की है और इसमें अच्छी बात यह है कि साल दर साल बढ़ रहा है। जबकि आप लियाबिलिटीज़ देखेंगे, लियाबिलिटीज़ यानी कि वो संपत्ति जो दूसरों को लौटानी है तो वो सिर्फ तीन करोड़ छप्पन लाख का है। असेट्स के मुकाबले यह बहुत कम है और यह साल दर साल कम हो रहा है, तो चिंता की कोई बात नहीं है। मतलब जो चीज़ अच्छा होना चाहिए वो कंपनी में है, यहाँ तक कोई बुराई नहीं है। और A S M G S M list से भी कंपनी बाहर है, यह भी एक पॉजिटिव सेगमेंट है कंपनी के लिए। आर एस आई देखेंगे तो सैंतीस के आसपास आ गया है और यह डाउन जा रहा है, अर्थात और नीचे आ रहा है। और जब तीस के आसपास आ जाएगा तो उसके पास उसके बाद ऑटोमेटिक कंपनी का share price ऊपर जाने लगेगा। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो सिर्फ सोलह पॉइंट दो सात प्रतिशत है। हालांकि पेनी स्टॉक में प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़्यादा नहीं होती, लेकिन इसमें अगर और ज़्यादा होता तो थोड़ा बेहतर होता। पब्लिक के पास तिरासी पॉइंट सात दो प्रतिशत की हिस्सेदारी है, यानी पब्लिक के पास जब अस्सी परसेंट ज़्यादा हिस्सेदारी है तो आसानी से इसमें ऑपरेटर्स गेम खेल सकते हैं। और पेनी स्टॉक है तो जाहिर सी बात है ऑपरेटर्स इसमें हावी होंगे ही। ऑपरेटर्स इस कंपनी के share price को लेकर ऊपर जाएंगे क्योंकि प्रमोटर्स की हिस्सेदारी तो बहुत कम है। अब बात करते हैं कि फ्यूचर ग्रोथ क्या है इस कंपनी का, आगे क्या हो सकता है। तो समझिए, अब इस कंपनी का जो फ्यूचर है वो डिपेंड करता है क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पर, मार्केट के सेगमेंट पर, मार्केट का माहौल कैसा रहेगा और कंपनी के बिजनेस मॉडल पर। तो समझिए, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बारे में मैंने बताया। अगर क्वार्टर थ्री के नतीजे अच्छे आते हैं तो जाहिर सी बात है कंपनी के share price के लिए, कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए बेहतर होगा, share price ऊपर जाने में मदद मिलेगी क्योंकि ऑपरेटर्स इसको लेकर ऊपर जाएंगे। अब बात करते हैं मार्केट सेगमेंट की। तो आपको पता है कि भारत में मार्केट का सेगमेंट इन दिनों अच्छा नहीं है। पिछले एक दो माह से देखेंगे शेयर बाजार समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब ऊपर जाएगा नीचे आएगा, एक मतलब रेंज में ही ट्रेड करते रह रहा है। और अगर अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर देखें तो अमेरिका के जो फेडरल बैंक है उसने इंटरेस्ट रेट को हाई कर दिया है, उसके चलते हुए मार्केट में पंप एंड डंप का ख्याल चल रहा है। और उधर आप देखेंगे तो रूस और यूक्रेन का विवाद जारी है, तो इस वजह से भी इस सब न्यूज़ को लेकर मार्केट में उतार चढ़ाव जारी है। अब बात करें अगर बिजनेस मॉडल की, तो समझिए भारत में टेक्सटाइल सेक्टर का बिजनेस ग्रो करेगा, इसको लेकर भारत सरकार भी क्यूरियस है और सरकार चाहती है कि टेक्सटाइल सेक्टर में भारत काफ़ी आगे रहे।
तो अगर जब आप फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी ठीक है और अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं लॉन्ग टर्म के नज़रिए से तो आपको नुकसान नहीं होगा। बहरहाल आपको फिलहाल कुछ नुकसान अगर हो रहा होगा तो जब कंपनी का share price ऊपर जाता है, घबराने की कोई बात नहीं, पैसा डूबेगा नहीं, तो वहाँ पर आप प्रॉफिट बुक करके निकल जाइएगा। और जो नए लोग हैं जो इसमें एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए भी अच्छा रहेगा कि दो दिन और वेट कीजिए, क्योंकि आर एस आई डाउन आ रहा है, आर एस आई तीस के आसपास आएगा, वहाँ पर आप इस कंपनी के शेयर को बाई कर लीजिएगा। लेकिन चूंकि ये पेनी स्टॉक है तो इसमें ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है, उतना ही पैसा लगाना है जितना आप भूल जाने के लिए तैयार हो। तो उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।